स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही खास टॉपिक लाई हूँ, एक ऐसा टॉपिक जो अब बैंकिंग के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो प्री में भी आ सकता है एज वेल एज वो क्वेश्चन आपका मेंस में भी आ सकता है। आप सब समझ रहे होंगे कि मैं किस चैप्टर की बात कर रही हूँ। आपको पता है कि कोडिंग एंड डिकोडिंग एक ऐसा चैप्टर है जो ना केवल बैंकिंग, इनफैक्ट आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम अपीयर करते हो तो उसमें आपको ये देखने को मिलता है। बट हमारे बैंक के जो बच्चे हैं उनको थोड़ी सी ये चैप्टर में लेवल क्या होता है, हमेशा हाई मिलता है। और उस हाई लेवल में आपको पता है कि आजकल पैटर्न जो है वो लगातार क्या हो रहा है, आपका बदलता जा रहा है। तो ऐसे ही बदलते पैटर्न को ध्यान में रखते हुए हम आज आपको एक अलग तरह की कोडिंग सिखाने वाले हैं जिसका नाम है बाइनरी कोडिंग। आप सब जानते होंगे, बाइनरी कोडिंग आपने सुना होगा। तो ये क्या होती है, कैसे इसको सॉल्व किया जाता है, ये हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, ये सब आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये जो चैप्टर आज हम लोग डिस्कस करेंगे बेटा, ये आपके प्री के लिए जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही इंपॉर्टेंट आपके मेंस के लिए भी है। इसलिए आप इसको बहुत ही अच्छे से समझिएगा। जहां भी कोई डाउट हो आप उसे पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको और भी शेयर करिएगा ताकि और लोग भी इस कॉन्सेप्ट को पूरी तरीके से समझ सकें। ठीक है, तो बिल्कुल आज हम लोग शुरू करेंगे। आज मैं आपको सिखाऊंगी कि बाइनरी कोडिंग होता क्या है, ये बाइनरी कोडिंग से डेसिमल में बदला कैसे जाता है। कुछ बच्चे शायद ना समझ रहे हो ये बाइनरी कोडिंग क्या है, ये क्या चीज़ की मैम बात कर रही है, तो उनके लिए एक काम करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लाते हैं क्वेश्चन को, देखते हैं कि ये बाइनरी कोडिंग है क्या और फिर ये आती कैसे, इसको सॉल्व कैसे किया जा सकता है। तो देखते हैं क्वेश्चन हमारा क्या है आज का जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो ये इस तरीके की कोडिंग आपके सामने आती है, जैसे कि आप देख रहे हो, ये पहले आपको इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, ठीक है। इंस्ट्रक्शन देने के बाद कुछ एग्जाम्पल दिया है कि कैसे कैसे आपको कोडिंग करनी है और फिर आपसे क्वेश्चंस पुटअप किए गए हैं। आपको इसको देख के कंडीशनल कोडिंग की याद आ रही होगी, क्योंकि जब कंडीशनल कोडिंग आती है तो भी पहले आपको कुछ कंडीशंस दी रहती हैं, फिर कुछ एग्जाम्पल दिए रहते हैं और फिर आपसे क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं। कंडीशनल कोडिंग को बच्चे बहुत अच्छे से जान रहे होंगे, खासकर वो बच्चे जो मेंस को अपीयर कर रहे हैं। मेंस में आप कंडीशनल कोडिंग के क्वेश्चन अभी जितने भी मेंस हुए हैं उस सब में देख सकते हो। आपको पता है कि एसबीआई में भी आया था, आईबीपीएस में भी आया था, हर पेपर में कंडीशनल कोडिंग के क्वेश्चंस आ रहे हैं, वो भी मैं आपको कराऊंगी। और उसी का एक रूप ये भी हम कह सकते हैं बाइनरी कोडिंग, जहाँ पे पहले आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, एक एग्जाम्पल दिया जाता है ताकि आप इंस्ट्रक्शन को बेहतर समझ सको और फिर आपसे क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं। ओके, तो देखते हैं ज़रा कि ये बाइनरी कोडिंग है क्या। आपको पता है binary coding is language of computer, क्योंकि कंप्यूटर जो है वो वर्क करता है जीरो और वन पे, तो बाइनरी कोडिंग पूरा उसी पे डिपेंडेड है। हम अच्छे से समझते हैं, पहले पढ़ते हैं इन्होंने लिखा क्या है इंस्ट्रक्शन में। देखिए, कहा जा रहा है in a certain code symbol for zero is star and for one is triangle. मतलब कह रहा है कि अगर किसी कोड भाषा में, अगर किसी कूट भाषा में जो ज़ीरो है, ज़ीरो जो अंक है, अगर उसके लिए कौन सा चिन्ह यूज किया जाए, स्टार का चिन्ह यूज किया जाए, और फॉर वन is triangle, एक के लिए कौन सा चिन्ह यूज किया जाए, ट्रायंगल। मतलब क्वेश्चन कह रहा है कि अभी जो भी हम कोडिंग करने वाले हैं वहां पे जीरो के लिए हम लोग यूज करेंगे क्या, स्टार, और वन के लिए हम लोग क्या यूज करने वाले हैं, ट्रायंगल यूज करने वाले हैं। ठीक है, तो लिख लेते हैं जीरो के लिए स्टार और वन के लिए क्या यूज करेंगे हम लोग, ट्रायंगल। तो ये ठीक है, आगे देखते हैं। There are no symbol for all other numbers greater than one, मतलब वन से ऊपर के जो आपके नंबर है उसके लिए कोई और सिंबल नहीं है। जो भी सिंबल इस क्वेश्चन में है that is star and triangle, इसके अलावा कोई और सिंबल नहीं है। इसका मतलब इसके अलावा कोई और नंबर हम यूज नहीं कर सकते। The numbers greater than one are to be written only by using the two symbol given above. जो भी एक से ज़्यादा के नंबर हैं, दो तीन चार पाँच छः, जो भी हमारे क्वेश्चन में आएंगे, अगर हमें उन नंबर्स को लिखना है तो उन नंबर्स को लिखने के लिए हम इन्हीं दो सिंबल का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कोई सिंबल यहाँ पर नहीं है। और क्या बता रहा है, the value of the symbol for one doubles itself every time it shift one place to the left. ये जो सिंबल की जो भी वैल्यू है वो कैसे होती है मैं आपको बताऊंगी, वैल्यू क्या होती है, वो क्या होगा, जो भी वैल्यू है वो अपने आप को डबल करती जाएगी हर बार जब वो लेफ्ट की तरफ बढ़ेगी। ठीक है, अभी आपको कम समझ में आ रहा होगा, अभी मैं आपको पूरा समझाती हूँ। अब इन्होंने जो इंस्ट्रक्शन दिया है इसको फॉलो करने वाले कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं। जैसे कि उन्होंने कहा कि zero is written as star, zero को क्या लिखा जाता है, स्टार लिखा जाता है। One is written as triangle, two is written as triangle and star, three is written as double triangle. अब जरा देखो ये क्यों वन टू थ्री ऐसे लिखा जा रहा है। अब देखो सबसे पहले इनका एग्जाम्पल है कि star is written as zero. जाहिर सी बात है कि स्टार जो है वो यूज किया जा रहा है जीरो के लिए, तो अगर केवल जीरो लिखना है, केवल जीरो लिखना है, अगर केवल जीरो लिखना है तो वो स्टार ही यूज करेंगे, इसलिए स्टार का मतलब क्या आ रहा है हमारा, जीरो आ रहा है। ठीक है, और क्या दिया इन्होंने कि one is written as triangle, जो वन का कोड क्या है वो स्टार का हो गया आपका जीरो, और वन का क्या बता रहे हैं, ट्रायंगल। अभी आपने पढ़ा है कि जीरो के लिए स्टार यूज किया जाएगा और ट्रायंगल किसके लिए, वन के लिए। अब आगे देखो कि इन्होंने ट्रायंगल और स्टार को टू क्यों लिखा है, ट्रायंगल और स्टार को इन्होंने यहाँ पर टू क्यों लिखा है ये समझना। देखो होता क्या है कि जीरो और वन के फॉर्म में ये बाइनरी कोड्स आपके काम करते हैं, इन्हें हमें चेंज करना होता है अपनी लैंग्वेज में। जैसे कि अगर ये टू को ट्रायंगल और स्टार लिखे हैं, इसका मतलब इन्होंने टू को लिखा है ट्रायंगल मतलब वन और स्टार मतलब जीरो, यही मतलब हुआ कि नहीं।
कि इन्होंने बाइनरी लैंग्वेज में लिखा है यहाँ पर कोड, और बाइनरी लैंग्वेज में टू को इन्होंने क्या लिखा है बेटा, टेन लिखा है, या फिर कह लो वन और जीरो लिखा है। तो अब मैं आपको ये बताती हूँ कि वन और जीरो का मतलब टू निकला कैसे, ठीक है। देखो यहाँ पे जो काम होता है वो टू की पावर्स पे होता है। टू की पावर लगाना हम राइट से शुरू करते हैं और लेफ्ट की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपको याद हो तो इंस्ट्रक्शन में लिखा भी है कि जो भी इसकी वैल्यू है वो लेफ्ट की तरफ आती है और लेफ्ट की तरफ आके क्या होती जाती है, डबल होती जाती है। होता क्या है, जैसे वन और जीरो लिखा है तो हम लोग शुरू करते हैं कहाँ से बेटा, राइट से शुरू करते हैं, और राइट से शुरू करके हम लोग इसको टू की पावर में डिनोट करते हैं। तो शुरू कहाँ से करेंगे, सबसे पहले टू की पावर जीरो से करेंगे, उसके बाद टू की पावर वन करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेगा तो टू की पावर टू अगर होता तो हमारे पास आगे अभी कुछ नहीं है, फिर टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, इस तरीके से टू की पावर में ये जो है लेफ्ट की तरफ बढ़ता जाता है। आ रही बात समझ में? तो अब यहाँ पे हमारे पास केवल जीरो और वन था तो टू की पावर जीरो हुआ, टू की पावर क्या हुआ, वन हुआ। अब क्या करना है, लिखो टू की पावर जीरो का मतलब होता है बेटा वन, और टू की पावर वन का मतलब क्या होता है, टू, ठीक है। टू की पावर जीरो का मतलब वन हो गया, टू की पावर वन का मतलब टू हो गया, मतलब इधर क्या है वन और इधर क्या है टू। लिखा था ना कि जो भी वैल्यू होगी वो जैसे लेफ्ट की तरफ जाएगी अपना डबल होती जाएगी। पहले यहाँ वन था, वन का डबल यहाँ पे क्या हो गया टू, अगर आगे कोई और होता तो क्या हो जाता बेटा, यहाँ पे फोर हो जाता, ठीक है। तो अब ये वन और टू अगर हो जाता है फिर क्या किया जाता है, मैं बता रही हूँ। ऊपर जो नंबर होता है उससे इनका क्या किया जाता है बेटा, मल्टीप्लीकेशन किया जाता है, ठीक है। अब ये वन का मल्टीप्लीकेशन जीरो से होगा तो जाहिर सी बात है क्या आएगा, जीरो आएगा, और यहाँ टू का मल्टीप्लीकेशन वन से होगा तो क्या आएगा, टू आएगा। अब मल्टीप्लीकेशन करने के बाद जो भी वैल्यू आती है उनको जोड़ लिया जाता है। आप टू में जीरो जोड़ोगे तो क्या आएगा, टू आएगा, इसीलिए वन और जीरो को क्या लिखा गया है यहाँ पर, टू। थोड़ा बहुत अगर आपको समझ में आया हो तो मैं आपको एक और समझाती हूँ, शायद आपको पूरा समझ में आ जाए। ध्यान दीजिएगा अगला, जैसे कि थ्री को यहाँ पे इन्होंने क्या लिखा है, डबल ट्रायंगल। देखिएगा डबल ट्रायंगल लिखा है इन्होंने, किसके लिए लिखा है, थ्री के लिए। अच्छा, ट्रायंगल का मतलब क्या था बेटा, वन, मतलब ये थ्री को डिनोट कर रहे हैं किसमें, डबल वन में। अब समझते हैं कि इन्होंने डबल वन को थ्री में डिनोट कैसे किया होगा। देखिए, देखो हमने क्या बोला था कि राइट से आपको शुरू करना है, ठीक है, और टू की पावर में इनको आ, मतलब कि कन्वर्ट करना है। तो यहाँ से हम शुरू करेंगे तो टू की पावर जीरो। अब आप समझ लीजिए वन से ही स्टार्ट होता है, आपको समय बचाना है तो आप ये पूरा लिख के नहीं करोगे कि पहले टू की पावर जीरो फिर टू की पावर वन फिर टू की पावर टू, पूरा लिखने की जरूरत यहाँ पर नहीं है। आप वन से स्टार्ट करो, वन टू फोर ऐसे वो अपने आप बढ़ता जाता है, क्योंकि टू की पावर जीरो से स्टार्ट होगा और टू की पावर जीरो आपका वन ही होता है, और जब भी ये लेफ्ट में जाता है अपने आप को क्या करता है, डबल करता है। मतलब यहाँ पे क्या होगा, टू की पावर जीरो मतलब वन, और यहाँ पे क्या होगा, टू की पावर वन मतलब टू, ठीक है। हमने क्या बोला था आपको, इनका क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है। आप मल्टीप्लिकेशन करोगे इनका तो आपको पता है कि ये वन इंटू वन वन आएगा, टू इंटू वन टू आएगा।
मल्टीप्लिकेशन करने के बाद क्या बताया था कि इनको आपको ऐड करना है। आप टू प्लस वन करोगे तो क्या आ जाएगा बेटा, थ्री आ जाएगा। इसीलिए यहाँ पे डबल ट्रायंगल को क्या लिखा गया है, थ्री लिखा गया है। बताइए समझ में आ रहा है कि नहीं? ठीक है, मतलब क्या करना है आपको, सिंबॉलिक फॉर्म को पहले तो न्यूमेरिक फॉर्म में बदलना है। जैसे कि स्टार और ट्रायंगल के फॉर्म में लिखा है, आप ना बदलो तो भी ठीक है अगर आप डायरेक्ट कर पाओ, अदरवाइज आप पहले उसे जीरो और वन में कन्वर्ट करोगे। जीरो और वन में कन्वर्ट करने के बाद नीचे आप टू की पावर्स लिखोगे, जो कि स्टार्ट आपको पता है कहाँ से होगा, वन टू, फिर आगे होगा तो फोर, फिर आगे होगा तो एट, फिर आगे सिक्सटीन बढ़ता जाएगा। और फिर आपको ऊपर वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई करके जो भी आ रहा है प्रोडक्ट उसको जोड़ लेना है और आपका डेसिमल नंबर आपको मिल जाएगा। डेसिमल नंबर क्या, जो हमारे टू थ्री फोर ये सब नंबर्स हैं, डेसिमल नंबर है। और बाइनरी फॉर्म हमारे क्या है, जो जीरो वन में चल रहा है। तो इस तरीके से बाइनरी कोड से डेसिमल में चेंज किया जाता है। ठीक है, और मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ और समझते हैं। अब जैसे मान लीजिए हमारे सामने आ गया, इसी इस इंस्ट्रक्शन के साथ एक क्वेश्चन आ गया कि इसको triangle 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 star star और ट्रायंगल का मतलब क्या है। ठीक है, ऐसे ही तो क्वेश्चन आते हैं, पहले आपको इंस्ट्रक्शन दे दिया जाता है, थोड़ा सा एग्जाम्पल दे दिया जाता है, फिर आपसे कहते हैं कि अब इसको चेंज करके बताओ, अब इसको डिकोड करके बताओ। तो मान लो हमारे सामने ये आ गया कि थ्री टाइम्स ट्रायंगल है, टू टाइम्स स्टार है और वन टाइम ट्रायंगल, ऐसे लिखा हो और पूछा जाए कि बताओ ये डेसिमल नंबर कौन सा लिखा है, तो कैसे कन्वर्ट करेंगे। अभी सबसे पहले हमने बताया कि पहले इसको जीरो वन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। आपको पता है कि स्टार का मतलब क्या है बेटा, यहाँ पर जीरो है और ट्रायंगल का मतलब क्या है, वन है। करें, देखो अगर इसको पहले जीरो वन के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो ये वन होगा, ये जीरो होगा, ये वन वन और वन। यहाँ तक क्लियर है सबको? क्लियर है? अब आगे देखिए क्या करना है। जीरो वन के फॉर्म में बदलने के बाद टू की पावर स्टार्ट करते हैं जो कि वन से स्टार्ट होगा। कहाँ से? राइट से। कैसे? वन टू, अब टू का डबल होगा। लिखा है ना बेटा कि जब भी अपने लेफ्ट में आता है तो अपना क्या होता जाता है, दोगुना होता जाता है। ठीक है, वन है, टू है, अब यहाँ टू का डबल क्या होगा, फोर, यहाँ फोर का डबल एट, यहाँ एट का डबल सिक्सटीन, यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा थर्टी टू, अपना डबल हो गया। अब मैंने क्या बताया था कि इसको ऊपर वाले बाइनरी फॉर्म से मल्टीप्लाई करना है, करते हैं बेटा। इन दोनों को क्या हम हटा नहीं सकते? आप खुद ही बताओ, आप किसी भी नंबर से जीरो का मल्टीप्लाई करते हो तो रिजल्ट क्या मिलता है आपको, जीरो मिलता है। तो जब आप जीरो ऐड करोगे तो उसमें कोई फर्क पड़ना नहीं है, तो क्यों काम बढ़ाना। जो भी जीरो से जिसका मल्टीप्लाई होना है उसको आप हटा दो, निल कर दो, क्योंकि वो हमारे लिए मैटर नहीं करता। तो ये दोनों को हमें कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इनका मल्टीप्लाई होने के बाद ये जीरो हो जाएगा और जीरो किसी में भी जुड़ेगा, हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, अब देखो इसका मल्टीप्लाई वन आएगा, इसका एट आएगा, ठीक है, इसका थर्टी टू आएगा। और आपको पता है लास्ट में क्या करना है बेटा, सबको ऐड कर लेना है। अगर हम इस सबको जोड़ेंगे, क्या करेंगे लास्ट में, थर्टी टू प्लस सिक्सटीन प्लस एट और प्लस वन, ठीक है। तो ये क्या होगा आपका सोलह आठ चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस, और ये आपका हो जाएगा कितना फिफ्टी सेवन। मतलब ये जो triangle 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 star star और ट्रायंगल लिखा है, इसका मतलब क्या था आपका फिफ्टी सेवन। बोलिए समझ में आया आपको? तो इस तरीके से बाइनरी को हम डेसिमल नंबर में चेंज करते हैं। इस तरीके से आपको करना है। अब क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे कि हमसे क्वेश्चंस क्या पुटअप किए गए हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है आपका, Which of the following numbers will be represented by triangle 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 star triangle। देखिए ऐसा ही क्वेश्चन आ भी गया हमारा। आपको एक कोडेड फॉर्म में दिया है और आपसे डिकोड करके उसका डेसिमल फॉर्म पूछ रहा है, तो आप लोग कर लोगे, मुझे पूरा यकीन है। देखते हैं कैसे होगा ये। Which of the following number will be represented by triangle है आपका, उसके बाद क्या है स्टार है, और उसके बाद क्या है बेटा ट्रायंगल है। चलो करते हैं इसको। सबसे पहले क्या बोला था मैंने, इसको आपको बाइनरी फॉर्म में पहले तो जीरो वन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब जीरो वन का फॉर्म क्या है आपको पता है, इस क्वेश्चन के लिए ट्रायंगल का मतलब क्या है बेटा वन है, और स्टार का मतलब क्या दिया है जीरो दिया है। बाइनरी फॉर्म में बदलने के बाद आपको क्या करना है, वो वन टू वाला स्टार्ट करना है, मतलब टू की पावर्स वाली वैल्यू लिखनी स्टार्ट करनी है। तो यहाँ से आप शुरू करोगे वन टू, टू का डबल फोर, फोर का डबल एट, एट का डबल क्या होगा बच्चा सिक्सटीन, ठीक है। अब आपको इन लोगों का मल्टीप्लाई करना होता है और जो रिजल्ट आए उसे लास्ट में जोड़ लेना होता है। इसका तो जीरो ही आएगा, इसको हटा देते हैं, तो आया क्या हमारे पास, सबका वही आएगा वन से मल्टीप्लाई करने के बाद, मतलब sixteen plus eight plus four plus one, ठीक है। अब आप इसको जोड़ोगे तो कितना आएगा बेटा, सोलह और आठ कितना हो गया आपका चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस और एक उनतीस, मतलब हमारा आंसर क्या है बेटा ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन कौन से ऑप्शन में है आपका, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो हमारा option number C will be the correct answer कि ये जो लिखा है इसका मतलब क्या है ट्वेंटी नाइन। I hope आपको समझ में आया होगा कि बाइनरी से डेसिमल में कन्वर्ट कैसे करते हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। हम्म, ये आपका अगला क्वेश्चन है, Which of the following numbers will be represented as triangle star triangle double star triangle? Okay, देखते हैं। नंबर लिखा है हमारा एक कोडेड फॉर्म में, पहले आप लोग इसको कर लो एंड I know कि बहुत ही जल्दी आप लोग इसे कर लोगे, बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। ट्रायंगल स्टार ट्रायंगल, फिर डबल स्टार ट्रायंगल। आपको पता है कि सबसे पहले आपको इसे क्या करना है, जीरो वन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। जीरो वन के फॉर्म में कैसे कन्वर्ट होगा, ट्रायंगल स्टैंड्स फॉर वन, तो वन वन और वन हो गया, and star stands for, for zero, तो ये आपका जीरो जीरो और जीरो हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, वही टू की, अ, पावर की वैल्यूज लिखनी है फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। तो लिखते हैं बेटा, पहले वन, फिर टू, फिर फोर, फोर का डबल एट, एट का डबल सिक्सटीन और फिर थर्टी टू। हम लोग इसको कैंसिल आउट करेंगे क्योंकि ये हमारे लिए मैटर नहीं करता, क्योंकि लास्ट में इसको ज़ीरो ही होना है और ज़ीरो को किसी में भी ऐड करने पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अभी देखो, अभी जो बचा है उसे हमें क्या करना होगा, जोड़ना होगा। तो बेटा क्या बचा, थर्टी टू प्लस एट और प्लस वन, यही बचा ना। अब ये क्या हो जाएगा, बत्तीस आठ चालीस एक इकतालीस, मतलब जो डेसिमल नंबर है वो ये क्या लिखा हुआ है आपका, फोर्टी वन। कौन सा ऑप्शन होगा आपका, ऑप्शन नंबर सी। आया समझ में? अगर समझ में आया है तो सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, और जो भी आपके मन में डाउट है, जो भी आपको लग रहा हो कि नहीं इसमें और भी मुझे ऐसे जानना है, तो आप बिल्कुल उसे बेफिक्र होके कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। पूरा हमारा मोटिव ही यही है कि आपको एक एक चीज़, जो भी कॉन्सेप्ट है वो पूरी तरह क्लियर किया जाए। अगर उसमें कहीं से कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो you can ask freely in comment section कि हाँ मुझे ये मैम समझा दीजिए या फिर इसको थोड़ा और एक्सप्लेन कर दीजिए, ठीक है। I will try my best. तो ये सेकंड क्वेश्चन के बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। ये रहा आपका थर्ड क्वेश्चन, देखिए आप लोग इसको ट्राई करिए। अगर आप इसको अच्छे से समझ गए ना बेटा तो 10 सेकंड से ज्यादा नहीं लगेगा इस क्वेश्चन को करने में, 10 सेकंड से ज्यादा नहीं लगेगा, ट्रस्ट मी। इसको करिए आप लोग। What is the value of, okay, 4 time triangle divided by 2 times triangle? आपको पता है कि ये कोडेड फॉर्म में लिखा है इसलिए ट्रायंगल लिखा है। एक्चुअली ये एक मैथ्स का एक छोटा सा क्वेश्चन है, एक दो नंबर्स हैं और आपको करना है कि इसको इससे अगर डिवाइड किया जाए तो रिजल्ट क्या आएगा और बताना हमें कोडेड फॉर्म में है। ओके, तो देखिए क्या करेंगे हम सबसे पहले, क्योंकि ये कोडेड फॉर्म है तो हमें अभी समझ में नहीं आएगा। अभी हमें क्या करना होगा, सबसे पहले बेटा इसे डिकोड करना होगा। आप लोग कर चुके होंगे, इसका आंसर भी आ गया होगा आपका। अभी हम बताते हैं कैसे होगा।
देखिए ये आपका क्या है, पहले तो इसको करते हैं, ये फोर टाइम जो ट्रायंगल इसको डिकोड करते हैं, तो इस तरीके से कैसे डिकोड होगा देखिए। सबसे पहले इसको क्या करेंगे, जीरो वन के फॉर्म में बदलेंगे। जीरो वन के फॉर्म में मतलब कि ये पूरा ट्रायंगल है, ट्रायंगल वन होता है, तो ये सारे लाइन से क्या आ जाएंगे बेटा, वन आ जाएंगे, ठीक है। अच्छा, इसके बाद क्या करना है, हमें टू की पावर्स वाली वैल्यूज लिखनी थी राइट से लेफ्ट की तरफ। वन से स्टार्ट होता है, पहले वन, फिर वन डबल होगा टू, टू डबल होगा तो फोर, फोर डबल होगा तो क्या आएगा बेटा, एट। अब यहाँ पे जीरो तो है नहीं, तो कुछ कैंसिल आउट तो होना नहीं है, आपको सबको जोड़ना पड़ेगा। मतलब समझ रहे होंगे, अभी हम लोग कर चुके हैं ऐसा है। होता क्या है, इसका मल्टीप्लिकेशन क्या आता है और फिर उनको जोड़ा जाता है। इन सबका वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यही नंबर वापस से आएंगे, तो हमें इन्हीं को क्या करना है बेटा, जोड़ लेना है। तो क्या आएगा, आठ चार बारह, बारह तेरह चौदह एक पंद्रह, मतलब क्या आंसर आ गया हमारा ये पंद्रह। आंसर मतलब ये जो लिखा है, ये कोडेड फॉर्म में जो लिखा है, इसका मतलब क्या है, पंद्रह। अब पंद्रह को डिवाइड करना है, अब पंद्रह को किससे डिवाइड करना है, डबल ट्रायंगल से। ओके, देखते भैया ये डबल ट्रायंगल का मतलब क्या है, ये कौन सा नंबर लिखा है, ठीक। डबल ट्रायंगल का मतलब आपको पता है क्या हो जाएगा, डबल वन। अब डबल वन हो गया, अब आपको क्या करना है, टू की पावर वाली वैल्यू लिखनी है फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। लिखते हैं, ये होगा वन, वन का डबल टू, इनका मल्टीप्लाई करने पे सेम नंबर आएगा तो इन्हीं को जोड़ते हैं, दो और एक क्या हो जाएगा बेटा, तीन। तो अब आप क्वेश्चन समझ गए होंगे, एक्चुअली they are asking कि पंद्रह को अगर तीन से डिवाइड किया जाए तो रिजल्ट क्या आएगा। तो आपको पता है कि फिफ्टीन अपॉन थ्री अगर आप करोगे तो आंसर क्या आएगा बेटा, फाइव। तो मतलब हमें वो वाले ऑप्शन चुनने हैं जहाँ पे फाइव को कोडेड फॉर्म में लिखा है, ठीक है। अभी आपको डेसिमल नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करना नहीं सिखाई हूँ, वो मैं आपको अगले वीडियो में सिखाऊंगी। अगर आप चाहते हो कि मैं आपको सिखाऊं कि कैसे डेसिमल से बाइनरी में चेंज करते हैं, because अभी हम क्या सीख रहे हैं, बाइनरी से डेसिमल। अगर आप चाहते हो कि बाइनरी मतलब डेसिमल से बाइनरी में चेंज करना मैं आपको सिखाऊं तो आप प्लीज़ उसे बताइएगा, मैं अगला वीडियो उसी पे बना के लाऊंगी आपके लिए, ठीक है। तो खैर अभी हम लोग कैसे करेंगे, अभी ऑप्शन से मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि ये पहले ऑप्शन में क्या है बेटा, थ्री टाइम ट्रायंगल है। अच्छा देखो, अब थोड़ा पेन पेपर के बिना भी आप इसे कर सकते हो। अच्छा थ्री टाइम ट्रायंगल है, कुछ कैंसिल होना नहीं है, लाइन से वन टू और फोर आएगा, पहले वन फिर टू और फिर फोर, तो ये ज़्यादा हो जाएगा ना, फोर और टू सिक्स और सेवन ज़्यादा हो जाएगा। सेकेंड ऑप्शन पे आओ, सेकेंड ऑप्शन पे देखो ये ट्रायंगल है, स्टार है और स्टार है। अगर हम राइट से लेफ्ट की तरफ लिखना शुरू करें तो वन टू और फोर, और आपको पता है कि पहले के दो जो है स्टार स्टार कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि मल्टीप्लाई करने पे जीरो आएगा, तो बचेगा क्या लास्ट में, वन टू और फोर, मतलब फोर बचेगा, मतलब सेकंड भी हमारा आंसर नहीं है। अब थर्ड पे आते हैं, थर्ड क्या लिखा है देखो, आपका थर्ड है ट्रायंगल, स्टार और ट्रायंगल, है ना। अब सोचो कैसे होगा, ट्रायंगल पहला वाला ट्रायंगल वन होगा, स्टार क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, और ये वाला ट्रायंगल क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा। तो बीच का स्टार कैंसिल हो जाएगा, लास्ट में फोर है, स्टार्टिंग में वन है, फोर और वन क्या हो जाएगा फाइव। हमें लगता है हमें हमारा आंसर मिल चुका है, बिल्कुल मिल चुका है। तो मैं आपसे क्या कह रही हूँ कि अगर आप अच्छे से इसको समझ लोगे, इस कॉन्सेप्ट को समझ लोगे, देखो हम लोगों ने अभी चेक किया और हमने कोई अभी यूज़ नहीं किया, कुछ भी लिख के करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। लेकिन इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये ऐसी हवा में नहीं होता है बेटा, इसके लिए पहले कॉन्सेप्ट को समझना पड़ता है। तो देखो ये कैसे हमारा थर्ड आंसर आ रहा है। इसको जब आप कन्वर्ट करोगे तो ये होगा वन, ये होगा ज़ीरो और ये क्या होगा बच्चा वन। आपको पता है कि ये आपका हो जाएगा वन, ये हो जाएगा टू और ये टू का डबल फोर, ठीक है। अब ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा फोर और वन, और फोर प्लस वन क्या हो जाएगा बेटा आपका फाइव, और यही हमारा क्या है आंसर है, क्योंकि पंद्रह को तीन से डिवाइड करने पे पाँच आ रहा था और पाँच हमारा लिखा है कोडेड फॉर्म में ऑप्शन नंबर सी पे। I hope आपको समझ में आया होगा। तो फिर से मैं कह रही हूँ बेटा, अगर आपको कहीं पे भी कुछ भी लग रहा है कि मैम आप ऐसा भी मेरे को बता दो, आप ये भी मेरे को बता दो, you are free to ask, ठीक है। हमारे चैनल का यही मोटिव है कि आपको जो चाहिए वो हम आपको डिलीवर कर सके। Then you will have to tell us ना कि आपको क्या चाहिए, ठीक है। एंड हाँ, वन मोर थिंग, आज आपको मैंने सिखाया कि बाइनरी से डेसिमल में कैसे चेंज करना है। I am repeating again कि अगर आपको सीखना है कि डेसिमल से बाइनरी में कैसे चेंज करना है तो आप कमेंट करोगे, आप मेरे को बताओगे कि हाँ मैम हमें सीखना है, तो अगला वीडियो मैं उसी टॉपिक पे बना के लाऊंगी, ठीक है। अच्छा, इतने से ही छुट्टी नहीं मिलने वाली है आपको, ये नहीं कि मैंने पढ़ा दिया और आप बस हो गया, पढ़ लिया, देख लिया। आपके लिए होमवर्क है, आपको मैं क्वेश्चन दे रही हूँ, अगर आपको जो भी आज पढ़ाया गया है, जो भी अभी बताया गया है, थोड़ा भी समझ में आया है तो आपको एक होमवर्क दिया जा रहा है, आपको एक क्वेश्चन मैं दे रही हूँ, वो आपको करना है और मुझे उसका आंसर बताना है। देखो बेटा, कोई भी चीज़ सीखने के बाद बहुत ही ज़रूरी है दैट आप अपने आप को चेक करो, तो आप खुद को चेक कर सको। इसके लिए हमारे पास एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन ला दिया जाए सर। ओके, हाँ ये रहा आपका क्वेश्चन, ठीक है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, नोट कर लो, जो भी करना हो कर लो आप। ये क्वेश्चन है जो आपको करके लाना है, इसको करिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर हमको इसका आंसर बताइएगा, ठीक है। देखते हैं हम कितने लोग इसको समझे हैं और कितने लोग इसका सही आंसर बता पाते हैं। ओके, तो आज के लिए इतना ही, ठीक है। I hope आपको पसंद आया होगा और आपको समझ में आया होगा। और अगर ये दोनों चीज़ें हुई हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी मैं आपको और भी बहुत बढ़िया बढ़िया चीज़ें डिलीवर कर सकूँ। आज के लिए इतना ही, thank you.